गाइस मैं आपको बता दूं, देखिए Mission Competition ने एक बार फिर से 67वीं BPSC के लिए प्रैक्टिस सेट ग्रुप स्टार्ट कर दिया, जिसका प्राइस जस्ट 151 रुपीस रखा गया है। देखिए इसमें 50 प्लस प्रैक्टिस सेट्स अपलोड कर दिए गए हैं अलग अलग कोचिंग संस्थान के, जैसे आस्था परफेक्शन, दृष्टि, बीपीएससी मेकर, इन सब के टोटल मिला के 50 से भी ज़्यादा प्रैक्टिस सेट अपलोड कर दिए गए। अगर आपको जुड़ना है तो आप इतना जो है 151 का वन टाइम पेमेंट करिए और आप इसमें जुड़ जाइए। बिहार स्पेशल का हमारा क्राइटेरिया यही रहेगा, जस्ट नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आप जुड़ सकते हैं। इस नंबर पर आपको पेटीएम, गूगल पे, फोन पे किसी माध्यम से पेमेंट करके आपको पेमेंट भेजना है, स्क्रीनशॉट भेजना है व्हाट्सएप के ऊपर, आपको फिर ऐड कर लिया जाएगा। गाइस जिन्हें भी प्रैक्टिस सेट ग्रुप में ऐड नहीं होना टेलीग्राम के ऊपर, वो इंडिविजुअल प्रैक्टिस सेट्स ले सकते हैं। दृष्टि का टोटल एट सेट्स आप एटी रुपीज़ में ले सकते हैं। बीपीएससी मेकर का टोटल एक से लेकर सोलह सेट आप जस्ट सिक्सटी रुपीज़ में ले सकते हैं। Perfection and Aastha total twenty set seventy five rupees में ले सकते हैं। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट छत्तीस सौ एमसीक्यू साइंस स्पेशल जो है आप जस्ट वन फोर्टी नाइन में ले सकते हैं। इनमें से कोई भी पीडीएफ अगर आपको चाहिए, जस्ट इस नंबर पे आप पेटीएम, गूगल पे, फोन पे किसी माध्यम से पेमेंट कीजिए, स्क्रीनशॉट व्हाट्सएप पर भेजिए, आपको पीडीएफ हाथों हाथ वहां पे दे दिया जाए। दोस्तों घटना चक्र दृष्टि सीरीज में से हमारा ये दूसरा वीडियो आज होने वाला है हिस्ट्री के ऊपर। इससे पहले हम हिस्ट्री का एक वीडियो हमने दे रखा है जो कि था भारत में यूरोपीय कंपनियों का आगमन। कल हमने पॉलिटी का एक वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड किया था, अगर आपने नहीं देखा होगा जाकर डेफिनेटली देख लीजिएगा, लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे दिख जाएगा। वो वीडियो था कि भारत में संवैधानिक विकास कैसे हुआ, उसके बारे में वीडियो था। पहला वीडियो था पॉलिटी का कल। आज मैं आपके सामने हिस्ट्री का दूसरा वीडियो लेके आया हूँ जो गवर्नर जनरल और वायसराय जो हमारे भारत में हुए हैं। ध्यान दीजिएगा, इसमें हम लोग इंपॉर्टेंट गवर्नर जनरल जिनसे क्वेश्चन बार बार पूछता है उसके बारे में हम लोग बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, देखेंगे। और ये जो बुक है बहुत बेहतरीन बुक है, इसको आप क्विक नोट्स के रूप में ले सकते हैं। और ये बुक से क्वेश्चन आते ही आते हैं, सड़सठवीं में भी क्वेश्चन इससे आए हैं। तो इस बुक को आप लोग पूरा देखिए, वीडियो देखिए, वीडियो लंबा नहीं रहेगा। वीडियो अच्छा लगेगा वीडियो को शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, ठीक है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो hey everybody, welcome to the mission competition. मैं राहुल गुप्ता आप सभी का स्वागत करता हूँ। तो देखिएगा यहाँ से हमारा स्टार्ट होता है रियासतों के प्रति प्रमुख ब्रिटिश नीतियाँ यहाँ से स्टार्ट होती हैं। देखिएगा 1935 से 47 के बीच में बराबर के संघर्ष की नीति यहाँ पे अपनाई गई थी ब्रिटिशर्स के द्वारा, ठीक है। फिर 1740 से पैंसठ में जो है कंपनी जो है भारतीय रियासतों से समानता के लिए संघर्ष इन्होंने स्टार्ट कर दिया। मतलब जो रियासतें पहले स्वायत्त थे, इंडिपेंडेंट थे, अब जो है उनसे ये लोग बराबरी के लिए, क्योंकि अब इनका जो स्थिति इस इस समय तक चालीस पैंसठ तक में इनका स्थिति काफ़ी सुदृढ़ और मजबूत हो रहा था भारत में। इन लोगों का एक तरीके से समुद्र में भी राज बढ़ता जा रहा था, ठीक है। इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट के ऊपर भी इनका, चूँकि भारत में ज़्यादा मात्रा में ये लोग माल खरीदते थे, कच्चा माल, तो एक तरीके से भारत के ज़्यादा से ज़्यादा व्यापारी जो है इन पे निर्भर होते जा रहे थे। अब राजा लोग भी इनको नहीं कुछ ज़्यादा, मतलब एक तरीके से होता है ना, बोलने में नहीं बन रहा है। क्यों नहीं बन रहा है कि भाई ये सबसे ज़्यादा आपको इनकम करके दे रहे हैं देश में। तो ये सारी स्थितियाँ बन गई थी। तो अब ये लोग जो है भारतीय रियासतों से अब बराबरी करने का ये लोग देख रहे थे। आगे चलते हैं, फिर पैंसठ से तेरह की बात करते हैं तो सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति यहाँ पे अपनाई गई। अच्छा, सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति क्या थी?
इन्होंने क्या किया, वैसे जितने भी आस पड़ोस के देश थे, राजा रजवाड़े थे, जिनको इनको दिक्कत था, जिनसे इनको दिक्कत था, तो इन्होंने क्या किया, तो उनके आस पड़ोस के जितने भी जो लगे हुए जो बॉर्डर्स थे उन राज्यों से इन्होंने पहले तो सबसे पहले इन्होंने दोस्ती करी और उसके बाद उनमें इन्होंने क्या किया, अपने सिपाहियों को डिप्लॉय किया। अब सिपाहियों को डिप्लॉय किया तो यही था सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति की, मतलब अपने आप को सुरक्षित इन्होंने कर लिया। रिंग ऑफ फेंस जो है ना, ये रिंग ऑफ सेफ्टी जो इसको बोलते हैं, तो चारों तरफ जो है इन्होंने क्या किया, एक तरीके से वैसे सारे रियासतों से इन्होंने दोस्ती कर ली और वैसे सारे रियासतों से इन्होंने संधि कर लिया जो कि उनके दुश्मन राज्य से जिनकी सीमा लगती हो। तो ये लोग वहाँ पे अपने सैनिक भी डिप्लॉय किए हैं, उस संबंधित राज्य के भी सैनिक वहाँ पे डिप्लॉय हुए हैं, ताकि अगर ऐसा युद्ध का कुछ स्थिति बने तो हम लोग पहले से तैयार रहें। यही था बेसिकली सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति। तो इन्होंने पैंसठ से तेरह के आसपास में अपनाई। फिर आगे बढ़ते हैं, देखिए फिर आगे ये लोग बढ़ के फिर तेरह से संतावन के आसपास में अधीनस्थ प्रथा प्राथक्य की नीति इन्होंने अपनाई। अब अधीनस्थ प्राथक्य क्या है, तो इन लोगों ने क्या किया, एक नियम निकाला, भाई देखिए जो भी राजा हैं, जो भी रजवाड़े हैं, जिनका अपना कोई वंश नहीं है, कोई पुत्र नहीं है, अगर गोद लिया हुआ है उसको हम मान्यता नहीं देंगे, वो अवैध है, ठीक है। और उस पर कुप्रशासन का भी आरोप लगाया कि बहुत से इन्होंने राज्यों को हड़पा था, बहुत से ऐसे राज्यों को हड़पा। तो ये सब अधीनस्थ प्राथक्य की नीति इन्होंने अपनाई। फिर आता है अंठावन से पैंतीस का, सबसे मॉडर्न ये है। इस समय इन लोगों ने देखिए अधीनस्थ संघ की नीति अपनाई। अब ये लोग यहाँ पे अठारह सौ अंठावन से पैंतीस तक में इन लोगों ने क्या किया कि देखिए पहले इन लोगों ने राज्य में जो है द्वैसदनात्मक नीति लेके आए, फिर ये केंद्र में लेके आए, तो चीज़ें काफ़ी चेंज हुई। तो ये बेसिक ये जो चीज़ें हैं ना, हम लोग को जो पढ़ना है इन्हीं चार पांच फंडामेंटल चीज़ों पे निर्भर करेगा, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से हमारा स्टार्ट होता है और आता है वॉरेन हेस्टिंग्स। देखिएगा वॉरेन हेस्टिंग्स क्या क्या काम किया। देखिए बंगाल में द्वैध शासन नीति की इसने समाप्ता समाप्ति करी थी, इसने ही घोषणा किया था, द्वैध शासन नीति की समाप्ति करी बंगाल में। और स्थानांतरण राजकीय कोषागार का मुर्शिदाबाद से कलकत्ता इसने जो है राजकीय कोषागार का स्थानांतरण कर दिया कलकत्ता से मुर्शिदाबाद, ठीक है। उसके बाद देखिए समस्त भूमि शासक की इसने विचार जो है लाया सबके सामने, और परीक्षण और अशुद्धि जो है राजस्व सुधारों के लिए ये इंट्रोड्यूस किया था, परीक्षण और अशुद्धि। राजस्व सुधार में पहले तो ये पहले था क्या, राजस्व सुधार के लिए मतलब एक कोई फिक्स्ड पैमाना नहीं था, बहुत उसमें घूसखोरी थी, गलतियाँ बहुत थी थी। लेकिन जब ये वॉरेन हेस्टिंग्स आया तो ये क्या किया, पहले बोला कि पहले आप जाकर परीक्षण कीजिए और अशुद्धियों का पता लगाइए। तो सबसे पहले पुराना जितना बेवड़ा था उनका अशुद्धि का पता लगाया गया, फिर फिजिकली लैंड पे जाके उनका परीक्षण किया गया। तो बेसिकली ये वॉरेन हेस्टिंग्स ही इंट्रोड्यूस करा था। सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में देखिएगा बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल नियुक्त इसको किया गया, और इस पर पहला ऐसा गवर्नर जनरल था जिसमें महाभियोग का मुकदमा भी चला था। इसके ऊपर महाभियोग का मुकदमा भी चला था क्योंकि इसके ऊपर खुद ही भ्रष्टाचार का आरोप लगा था इन सब चीज़ों का, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, देखिए अब ये जो है लॉर्ड वेलेजली का सबसे पहले देखिए, अब हम लोग वेलेजली के पढ़ेंगे और वेलेजली कौन कौन सहायक संधि किस किस राज्य के साथ करा ये देखना है। देखिए सबसे पहले हैदराबाद के साथ करा सहायक संधि, फिर मैसूर, तंजौर, हैदराबाद, अवध, पेशवा और फिर भोसले और सिंधिया। तो ये जो है प्रॉपर ये एक साइकिल है, ये एक चक्र है जिसके तहत जो है यहाँ पे ये सारी संधियाँ वेलेजली ने करी थी। प्रमुख जो है सहायक संधि वेलेजली के द्वारा ये करी गई है। वेलेजली के द्वारा सबसे ज़्यादा सहायक संधियों पर हस्ताक्षर किए गए थे। बात करते हैं देखिए लॉर्ड विलियम बेंटिक की। इसने कार्यभार संभाला जुलाई 1828 ईस्वी में, ठीक है, वेलेजली के बाद। और सती प्रथा जो है, अगर हम बात कर लें, सती प्रथा बालिका शिशुवध को समाप्त करने के लिए काफ़ी ज़्यादा ये प्रयत्न किया था। तो ये ध्यान रखिएगा, सती प्रथा और बालिका शिशुवध जो है समाप्त जो करवाया था कौन, बेंटिक करवाया था। अब बालिका शिशुवध तो आप लोग समझ ही रहे होंगे कि अगर मतलब उस समय तो सोनोग्राफी जैसा कुछ टेक्नोलॉजी था नहीं, ठीक है, लेकिन अगर बच्ची अगर पैदा हो गई, जन्म के बाद अगर कोई बच, मतलब बालक नहीं है, शिशु नहीं है, लड़का नहीं है, लड़की है, उसका जन्म होते ही फिर वध कर दिया जाता था, मार दिया जाता था, ठीक है। तो बेसिकली इस चीज़ को ये ख़त्म करवाया। उसका देखिए भारतीय राष्ट्रों के प्रति यथासंभव तटस्थता की नीति अपनाया, मतलब एकदम न्यूट्रल रिलेशन बना के रखा, ये सारी चीज़ें करा, ठीक है, सॉरी। फिर देखिएगा 1833 में भारत का ये प्रथम गवर्नर जनरल भी नियुक्त किया गया। और जो ठगा ठगी प्रथा का जो अंत करवाया था उसमें देखिए कैप्टन स्लीमैन की नियुक्ति किया था और कैप्टन स्लीमैन के द्वारा ही ठगों का जो है कार्रवाई किया गया और उनको पकड़ा गया था। ठगी प्रथा में बेसिकली देखिए सती प्रथा, बालिका शिशु, इनसे तो भारतीय समाज में बहुत लोग इससे उनका जो है मतलब था वो इसको ठीक मानते थे, बहुत गलत मानते थे। लेकिन एक सुर में भारतीय समाज में एक सुर में सभी लोग ठगों का जो है ये इसको गलत मानते थे। ये लोग क्या करते थे, एक तो राहगीरों को ये लोग मतलब राह चलते लूटते थे और उनका गला काट देते थे और माँ काली को ये लोग चढ़ावा में चढ़ाते थे उनका गला, ठीक है। ध्यान रखिए, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इसमें हिंदू मुस्लिम दोनों ही तरीके के लोग थे, ऐसा नहीं है सिर्फ इसमें हिंदू थे, दोनों ही समुदाय से इसमें लोग थे ठगी प्रथा में। 1831 ईस्वी में देखिएगा मैसूर का 1831 का अंग्रेजी साम्राज्य में इसको विलय कर दिया गया मैसूर का, और 1834 में कुर्ग तथा कछार का भी जो है विलय कर दिया गया। अब ध्यान दीजिएगा, अफीम के व्यापार को नियमित तथा अनुपत्रित करके केवल बम्बई बंदरगाह से ही निर्यात का ऑर्डर दिया गया। मतलब कि अफीम का जो व्यापार होता था <coughs> सॉरी बिहार से और बंगाल से, ठीक है ना, तो यहाँ पे अब एक तरीके से एक ऑर्डिनेंस निकाल दिया गया, एक ऑर्डर निकाल दिया गया, ठीक है, एक लेटर, ऑफिशियल लेटर निकाल दिया गया कि भाई जितना भी अफीम का जो है प्रोडक्शन होगा, इसका जो एक्सपोर्ट होगा इंडिया से बाहर, ये एक्सपोर्ट सिर्फ और सिर्फ कहाँ से होगा, मुंबई पोर्ट से होगा, बम्बई बंदरगाह से होगा, ठीक है। ये एक ऑर्डर निकाल दिया गया। फिर निज़ामों फिर निज़ाम नसीरुद्दौला के कहने पर हैदराबाद से अंग्रेजी अधिकार को अधिकारी को भी वापस बुला लिया गया था। निज़ाम नसीरुद्दौला के कहने पर हैदराबाद से अंग्रेजी अधिकारियों को भी बुला लिया गया था।
नेक्स्ट देखिए लॉर्ड कार्नवालिस की बात करते हैं। कानून की विशिष्टता का नियम भारत में ये लागू किया और कार्नवालिस संहिता को भी इसने प्रस्तुत किया। तो बेसिकली जो अगर हम बात करें ना कि कानून की विशिष्टता, पुलिस, इन सब चीज़ों से कौन रिलेटेड हो जाता है, तो कार्नवालिस रिलेटेड हो जाता है, ध्यान रखिएगा। शक्तियों का पृथक्करण किससे रिलेटेड है, कार्नवालिस से रिलेटेड है, है ना। कर, न्याय प्रशासन, इन सबको अलग अलग किया। टैक्स के लिए अलग बंदों को रखा, अलग डिपार्टमेंट बनाया, न्याय प्रशासन के लिए अलग डिपार्टमेंट बनाया। पहले ये सारे मर्ज थे, खिचड़ी था, ठीक है, इन सबको अलग अलग कराया। तो इसके टाइम में, कार्नवालिस के टाइम में जो ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है और भी ज़्यादा, मतलब जो पहले फ्रिजाइल थी, तो ये और भी ज़्यादा अब फ्री मूवमेंट, एकदम फ्रीली अब ये काम करने लगे, क्योंकि अलग अलग डिपार्टमेंट ही बना दिया, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, भारत की प्रसंविबद्धि सिविल सेवा का प्रारंभ इसने कराया। मतलब सीधे देखिए आईसीएस का स्टार्ट करवाया ये, ठीक है, इंडियन सिविल सर्विसेज, ठीक है। तो भारत में सिविल सर्विसेज का स्थापना और स्टार्ट कौन करवाया, कार्नवालिस करवाया। इसकी डेथ कब हुई, पाँच अक्टूबर अठारह सौ पाँच को हुआ था और इसका कब्र गाजीपुर में है। ध्यान रखिए, इकलौता ये गवर्नर जनरल है जिसका कब्र गाजीपुर में। और एक और बात याद रखिएगा, ये दो बारी भारत का गवर्नर जनरल बना है। लॉर्ड डलहौजी, इसका कार्यकाल देखिएगा चौरासी अठारह सौ अड़तालीस से छप्पन ईस्वी इसका कार्यकाल रहा है और ये अवध का विलय में इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल रहा है। वाजिद अली शाह पर कुशासन का आरोप लगाकर ये जो है अवध को अपने अंदर कर लिया था। और देखिएगा भारत में रेल निर्माण की दिशा में ये प्रथम प्रयास इसी ने करा था, डलहौजी ने। डाक, रेल, टेलीफोन लाइन, ये सब कुछ डलहौजी का किया हुआ है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है बंदा, ध्यान रखिएगा, पूछता है बार बार। भारत में प्रथम रेलवे लाइन अठारह सौ तिरपन में चला, मुंबई से ठाणे के बीच में बिछाया गया था और ये चला था, ठीक है ना। एक अलग सार्वजनिक निर्माण विभाग जो कि आज हम लोग पीडब्ल्यूडी जानते हैं, ठीक है, पीडब्ल्यूडी आज भी है ये, पब्लिक पीडब्ल्यू पीडब्ल्यूडी, मैंने पी पीडीडब्ल्यू लिख दिया, पीडब्ल्यूडी पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट, इसकी स्थापना इसी के टाइम में हुआ था, ठीक है ना, इसी के टाइम में जो आज भी कार्यरत है हमारा। व्यपगत का सिद्धांत के तहत ये विलय का नीति अपनाया था, ठीक है, व्यपगत के सिद्धांत के तहत जो है विलय नीति अपनाया। उसके तहत सबसे पहले सतारा को ये अपने अंडर में किया, अड़तालीस में, अठारह सौ अड़तालीस में, उनचास में जैतपुर और संभलपुर को अपने अंडर में कर लिया। उसके बाद देखिएगा बघाट अठारह सौ पचास में, उदयपुर अठारह सौ बावन में, झांसी अठारह सौ तिरपन, नागपुर अठारह सौ चौवन। <coughs> सॉरी, ध्यान रखिएगा। और एक चीज़ याद रखिएगा, जो डलहौजी के टाइम में जितना बड़ा रीजन जो अंग्रेजों का बन गया था ना, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट का जितना बड़ा रीजन, जितना बड़े क्षेत्राधिकार पे इनका हक अधिकार बन गया था, कोई भी नहीं करवा पाया था। तो एक तरीके से अगर बोला जाए कि आ, ब्रिटिश इंडिया का सबसे बेहतरीन कौन गवर्नर जनरल रहा है तो डलहौजी रहा है। ये निसंकोच होके आप लोग इस पर टिक मारिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बंदा है ये, ठीक है। देखिएगा करौली अठारह सौ पचपन में व्यपगत का प्रस्ताव कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा अस्वीकृत हो गया था। तो ये एक इकलौता ऐसा है करौली जो व्यापकत का प्रस्ताव जो है कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा ये अस्वीकृत हो गया था, तो इसको फिर छोड़ना पड़ा था इसको, ठीक है। भारत में विद्युत तार का जो है प्रारंभ यहीं करवाया था, आपको हम पहले बताए हैं, ठीक है। लोक निर्माण कार्य भी बहुत धुआंधार तरीके से करवाया है ये। अठारह सौ बावन में देखिए ऑपरेशन सेगनेसी विद्युत तार विभाग का अधीक्षक जो है ओ सेगनीसी जो है इसको बनाया गया था। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में विद्रोह का मृत्यु पूर्व कथन जो है ये जो है अगर हम बात करें अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का मृत्यु पूर्व कथन, इस तार ने हमारा गला घोट दिया। तो अपने मरने से पहले अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में डलहौजी का ये कहना था कि इस तार ने हमारा गला घोट दिया, ठीक है। ये स्टेटमेंट था डलहौजी का, ध्यान रखिएगा। अब अवध का विलय किया <clears throat> अठारह सौ चौवन ईस्वी में स्लीमैन के स्थान पर, ध्यान रखिएगा स्लीमैन के स्थान पे जेम्स आउट्रम अवध का ब्रिटिश रेजिमेंट नियुक्त किया गया और आउट्रम जो है इसी के रिपोर्ट को अवध के अधिग्रहण का आधार बनाया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा हुआ है सड़सठ सड़सठवीं सॉरी BPSC में पूछा गया क्वेश्चन है कि अवध का जो विलय है वो किसके रिपोर्ट के आधार पर हुआ था, तो आउट्रम के रिपोर्ट के आधार पर अवध का विलय हुआ था। अवध आउट्रम विलय, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तेरह फरवरी अठारह सौ छप्पन को अवध का विलय फाइनली कर दिया गया, तेरह फरवरी अठारह सौ छप्पन को, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट यहाँ से देखिए अब आता है हमारा बंदा कैनिन। कैनिन आ रहा है। कैनिन देखिए इसका क्या क्या रहा है। भारत का प्रथम ये वायसराय नियुक्त हुआ अठारह सौ अंठावन में, ठीक है, प्रथम वायसराय, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम को ये पारित किया और एक नवंबर अठारह सौ अंठावन से महारानी का उद्घोषणा पत्र यहीं इलाहाबाद में पढ़ा था, ठीक है। इलाहाबाद के कौन से पार्क में पढ़ा वो आपके लिए एक छोटा सा एक रिसर्च का विषय मैंने दिया है, आप ढूंढ के हमको बताइए और याद है तो भी बताइए। कैनिन द्वारा इसको उद्घोषणा किया गया और ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन की समाप्ति की भी उद्घोषणा जो है कर दी गई और साफ साफ बोला गया कि अब भारत में जो शासन है वो सीधा क्वीन के द्वारा, महारानी के द्वारा, क्राउन के द्वारा किया जाएगा। भारत के शासन को सीधे ब्रिटिश शाही ताज के अंतर्गत लाए जाने की भी घोषणा कर दी, ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज़ समझ गए। अब लॉर्ड एलनबरो की बात कर लेते हैं। देखिए इसका कार्यकाल कब से कब तक रहा था बंदे का, तो अठारह सौ बयालीस से चौवालीस तक कार्यकाल रहा था। दास प्रथा का ये उन्मूलन किया था अठारह सौ तैंतालीस में और फिर सिंध का पूर्ण रूप से ब्रिटिश साम्राज्य में ये विलय कर लिया था अठारह सौ तैंतालीस में, ठीक, ध्यान रखिएगा इसका। फिर आते हैं लॉर्ड मेयो, अठारह सौ उनहत्तर से बहत्तर में लॉर्ड मेयो आया। मेयो ने क्या किया, ये देखिए पहला बंदा था जिसने जनगणना प्रारंभ कराई अठारह सौ बहत्तर में, प्रथम जनगणना अठारह सौ बहत्तर में इसने स्टार्ट करवाया। और अंडमान निकोबार में एक कैदी द्वारा वहाँ पे जब ये जेल का निरीक्षण करने गया था तो वहाँ पे इसकी हत्या हो गई, ठीक है, ध्यान रखिएगा। प्रथम वायसराय के कार्यकाल के दौरान, मतलब कार्यकाल के दौरान हत्या होने वाला ये प्रथम वायसराय था। ये पूछता है कि ऐसा कौन सा बंदा था जो कि कार्यकाल के दौरान उसकी हत्या हो गई थी? तो लॉर्ड मेयो था, ठीक है। और शेर अली अफरीदी द्वारा इसकी हत्या कर दी गई थी, ये ध्यान रखिएगा, यही कैदी था शेर अली अफरीदी, ठीक है। अब देखिएगा परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखिएगा। आधुनिक भारत में स्थानीय शासन का जनक किसको बोला जाता है? रिपन को बोला जाता है। ध्यान रखिएगा, आधुनिक भारत में स्थानीय शास स्थानीय शासक का जनक रिपन। अठारह सौ इकसठ ईस्वी में प्रथम पुरातात्विक सर्वेक्षक नियुक्त कौन हुआ था? तो अलेक्जेंडर कनिंघम को किया गया था। कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से किए थे कौन? तो गोपाल कृष्ण गोखले ने करा था कर्जन का जो शासन का तुलना औरंगजेब से, ठीक है, जी के गोखले। भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली कौन ट्रांसफ़र किया था? तो लॉर्ड हार्डिंग के समय में ये हुआ था। कब हुआ था? देखिए 1911 में हुआ था, ठीक है। अनाउंसमेंट हो गया था, बारह बारह में कैपिटल बना दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा 1871 में पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग बनाया गया, किसके समय में? मेयो के समय में। मेयो ही ऐसा पहला, अभी अपने पढ़ा है ना, मेयो ही ऐसा पहला वायसराय था, ये बंदा था जिसका अपने कार्यकाल के दौरान हत्या कर दिया गया। किसके द्वारा किया गया? यहाँ भी अपने हमने पढ़ा है, किसके द्वारा मेयो की हत्या की गई, ठीक है। मेयो की हत्या की गई थी शेर अली अफरीदी द्वारा, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। अब देखिए तृतीय दिल्ली दरबार का परिणाम क्या था? बंगाल का विभाजन रद्द करना इसका परिणाम था। कब हुआ था बंगाल का विभाजन? 1905 में हुआ था। रद्द कब किया गया? 1911 में रद्द किया गया, ठीक है, ध्यान रखिएगा 1911 में रद्द किया गया। फिर 12 से जो है बिहार एक अलग राज्य बन गया, है ना, इंपॉर्टेंट पॉइंट सब है। अर्गिल के सुझाव पर स्थापित विभाग कौन सा था? तो पुरातत्व विभाग था, ठीक है। अर्गिल के सुझाव पर जो स्थापित स्थाप, स्थापित विभाग बनाया गया वो पुरातात्विक विभाग बनाया गया था। <coughs> सॉरी। अब देखिए गतिविधि और गवर्नर जनरल वायसराय, तो चूक का सिद्धांत या हड़प नीति, ठीक है, डलहौजी के दिमाग का उपज था और इसके तहत इसने बहुत ही राज्यों को हड़पा और इसके अंदर अपने इस नीति के अंतर्गत अपने राज्य में मिला लिया। बंगाल का विभाजन कर्जन के टाइम में हुआ था, ठीक है। बंगाल में दोहरा शासन क्लाइव के टाइम में लगाया गया। सामाजिक सुधार इस पर बेंटिक ने जोड़ दिया था। इंपॉर्टेंट पॉइंट सब है, एकदम रट लीजिए, ये एकदम ही इंपॉर्टेंट हॉट पॉइंट सब है। अब देखिए भू राजस्व व्यवस्था हम लोग देखते हैं, स्थायी बंदोबस्त प्रणाली, ये बहुत बार पूछता है, है ना। तो प्रारंभ करता इसे कौन थे? तो कार्नवालिस का प्रारंभ करता था स्थायी बंदोबस्त प्रणाली का। कब? अठारह सत्रह सौ तिरानवे में स्टार्ट हुआ था। इसको इस्तिमरारी बंदोबस्त भी कहा गया है, अन्य नाम से भी इसको ध्यान रखिएगा, ये पूछता है अन्य नाम इसका, ठीक है। इस्तिमरारी, जागीरदारी, मालगुजारी, बासवेदारी, ये सब इसका अन्य नाम है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। एरिया कौन कौन सा था? बंगाल, बिहार, उड़ीसा, यूपी, बनारस तक का जो क्षेत्र है इसमें लागू था। वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो ये स्थायी बंदोबस्त या इस्तिमरारी बंदोबस्त या जागीरदारी मालगुजारी बंदोबस्त जो है ये बिहार, बंगाल, उड़ीसा, ये तीन स्टेट जो आपस में सटे हुए हैं ये हो गए, और यूपी चौथा स्टेट, और यूपी में भी बनारस तक के एरिया तक ये फैला हुआ था, पूरे यूपी में नहीं था।
देखिए ब्रिटिश भारत के लगभग 19% भू क्षेत्र पर यह व्यवस्था लागू थी, है ना। स्थायी बंदोबस्त या इस्तिमरारी बंदोबस्त, जागीरदारी, मालगुजारी, बासवेदारी, जो बोल लीजिए, ठीक है। प्रावधान इसका क्या था? जमींदारों का एक नया वर्ग भूस्वामी घोषित किया गया, ठीक है, ये इसका प्रावधान इससे रिलेटेड था। और अब इससे कैसे टैक्स वसूलता था ब्रिटिश गवर्नमेंट? देखिए भू लगान का दस बट्टा ग्यारह भाग वो बोलते थे हमको चाहिए, और एक बट्टा ग्यारह भाग जो है, ठीक है, अब क्या है, जमींदार तुम अपने पास रख सकते हो, तुमने इतना हमारा सेवा किया है, इतना हमारे लिए किया है, तो तुम चलो भाई एक परसेंट रख लो, इतना भी हम निष्ठुर निर्दयी नहीं है, ये ब्रिटिश गवर्नमेंट का कहना था, ये ऐसा सोचते थे। अब सोचिए मतलब सारा का सारा चीज़ ये ले लिए, मेहनत सब कुछ ये लोग करेंगे, लेकिन दस बट्टा ग्यारह भाग इनको चाहिए। तो एक तो ये चीज़ था, इस वजह से हुआ क्या, अब चूंकि जमींदार ये सोचते थे कि भाई हमको तो सिर्फ एक हिस्सा ही मिलेगा, दस हिस्सा दस भाग तो वो ब्रिटिशर्स ले लेंगे, तो अब भाई हमको तो कैसे ना कैसे ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार करवाना पड़ेगा ना, तभी तो हमको भी थोड़ा बहुत कुछ फ़ायदा होगा, मुनाफा होगा। इस चक्कर में ये लोग जो किसान होते थे उनके साथ ये लोग बहुत ही निष्ठुर, निर्दयी बर्बरता करते थे। कहीं ना कहीं इनडायरेक्ट वे में इसके लिए अंग्रेजी जिम्मेदार थे, ठीक है। उसके बाद ये लोग ये चीज़ करते ही थे, विवश होकर ये चीज़ करते थे, करना पड़ता था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए रैयतवाड़ी व्यवस्था अपना आता है, इसके जन्मदाता कौन थे? तो थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड जो हैं ये रैयतवाड़ी व्यवस्था के जन्मदाता थे। क्षेत्र कौन सा था रैयतवाड़ी व्यवस्था का? तो तमिलनाडु के बारामहल जिले तक में ये जिले में ये लागू था, ठीक है, रैयतवाड़ी व्यवस्था। इसके अंतर्गत देखिए मुंबई, मद्रास के कुछ हिस्से और पूर्वी बंगाल, असम तथा कुर्ग के कुछ हिस्सों में ये रैयतवाड़ी व्यवस्था जो है लागू थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको ध्यान रखिएगा। ब्रिटिश भारत के इक्यावन प्रतिशत भू क्षेत्र पर यह लागू था, है ना। रैयतवाड़ी व्यवस्था जो है ब्रिटिश भारत के इक्यावन परसेंट क्षेत्रों पर लागू था। और ये जो है देखिएगा स्थायी बंदोबस्त है ना, ये उन्नीस परसेंट क्षेत्र पे था, ठीक है, रैयतवाड़ी इक्यावन परसेंट क्षेत्र पर। अब रैयत के लिए प्रावधान क्या था? भूमि के मालिकाना और कब्जेदारी अधिकार इसमें प्रदान किया गया था और कृषक जो है उसको भूस्वामी की स्थापना उच्च लगान दर पर दी गई, ठीक है, टैक्सेस हाई कर दिए काफ़ी। अब महलवाड़ी पद्धति आता है, देखिएगा प्रत्येक ग्राम अथवा महाल जागीर का एक भाग के साथ स्थापित इसको किया गया था। ग्राम समाज ही सम्मिलित भूमि तथा अन्य भूमि का स्वामी इसको बनाया गया था, ठीक है। इसका एरिया कहाँ कहाँ था? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रांत तथा पंजाब में कुछ परिवर्तनों के साथ इसको लागू किया गया था और ब्रिटिश भारत के 30% भू क्षेत्र पर इसको लागू किया गया था महलवाड़ी पद्धति को। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो ध्यान रखिएगा ये जो है सारे पॉइंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो यहाँ पे हमारा जो है गवर्नर जनरल से रिलेटेड पॉइंट ख़त्म होता है, क्योंकि मैंने आपको बताया था ये क्विक नोट्स के जैसे ये बुक है और इसमें जितने भी चीज़ें दी गई हैं सारी की सारी एकदम ही इंपॉर्टेंट है। तो I hope आपको video में आनंद आया होगा। video कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। और कल जो हम फिर नया video लेके आएंगे उसमें हम लोग देखेंगे ड्रेनेज थ्योरी ऑफ वेल्थ, यानी धन का बहिर्गमन सिद्धांत, जो कि दादा भाई नौरोजी के द्वारा दिया गया था। इसके बारे में हम लोग कल डिटेल से पढ़ेंगे और काफ़ी ज़्यादा आनंद आएगा। तो चलिए आज के इस video में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ video अच्छा होगा। video अच्छा लगे तो शेयर करिए, लाइक करिए। Till then take care, bye bye and God bless you all.